इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे मानव संसाधन विकास अनुभाग धर्मशाला द्वारा एक रोज़गार नोटिस जारी किया गया है और ये बहुत आ, कम अभ्यर्थियों को इस तरह की सूचना का पता लग पाता है क्योंकि ये वाली रिक्रूटमेंट है ये ऑफलाइन होती है और विभिन्न तरह के समाचार पत्रों से आपको नियमित रूप से टच रहना पड़ता है, तभी आपको इस तरह की जानकारियाँ मिल पाती है। तो हमारा प्रयास रहता है कि आपको ऑनलाइन भी और उसके अलावा ऐसी एम्प्लॉयमेंट नोटिस भी आप तक पहुँचाए जिनके लिए आप यदि नियमित रूप से अखबार भी नहीं पढ़ते तब भी आप के तक वो खबर पहुंच जाए। तो आज के इस वीडियो में कुछ इसी इसी तरह की हमारी ये रिक्रूटमेंट नोटिस है जो कि आपको समाचार पत्र, विभिन्न तरह के समाचार पत्र पढ़ने के बाद कभी कभार आपको इस तरह की न्यूज़ मिल पाती है। अंतिम तिथि होगी अप्लाई करने की 30 जनवरी 2021। ऑफलाइन आपने अप्लाई करना है। किस तरह से <coughs> अप्लाई करना है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। देखिए, जो हमारा मंडल कार्यालय है धर्मशाला, वहाँ से नोटिस रिक्रूटमेंट नोटिस जारी किया गया है। 10 वैकेंसीज है पीएन की, उसके लिए ये नोटिस जारी किया गया है। और यदि आप मिनिमम और मैक्सिमम बारहवीं पास यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है जी। और उसके साथ में यहाँ पे देखिए क्लरिकल के लिए इसमें पीएन बनने के लिए भी थोड़ी सी आपको अंग्रेजी का यहाँ पे आना ज़रूरी है। लिखा है with basic reading writing knowledge of English, आपको बेसिक सी अंग्रेजी लिखनी और <clears throat> पढ़नी आनी चाहिए। Graduate candidates are not eligible, देखिए क्लियर कर दिया गया है। आप मिनिमम भी यहाँ पे रखिए और मैक्सिमम शब्द का भी इस्तेमाल किया, मतलब आप मिनिमम या मैक्सिमम सबसे ज़्यादा आप बारह पढ़े होने चाहिए तभी आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। तो अब देखिए धीरे धीरे यदि आप ज़्यादा पढ़े लिखे हैं तो अपने जो आपका <coughs> अपना सेक्टर है उसी में तन मन धन से एनर्जी लगाइएगा। बाकी यदि आपने कोई हायर एजुकेशन है तो आप फिर उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है जी। और आयु सीमा का भी निर्धारण कर दिया गया है, एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आपकी आयु अठारह वर्ष होनी चाहिए और चौबीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है जी। और यहाँ पे देखिए वैकेंसीज़ को कैटेगराइज कर दिया गया है। एससी के लिए कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में दो वैकेंसीज रहेगी, चंबा में एक रहेगी। एसटी की बात करें तो कांगड़ा में जीरो है लेकिन चंबा में एक वैकेंसी है। अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए कांगड़ा में एक है और चंबा में एक वैकेंसी है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो कांगड़ा में शून्य है और <coughs> चंबा में एक वैकेंसी है। अन्य रिजर्व कैटेगरी के लिए कांगड़ा में दो वैकेंसी रहेगी और चंबा में एक वैकेंसी रहेगी। इस तरह से टोटल बात करें तो पाँच आपकी कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में और पाँच चंबा डिस्ट्रिक्ट में दस पीएन की वैकेंसीज के लिए ये यहाँ पे कॉल किया गया है। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपको क्या क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको नीचे में एक एप्लीकेशन का फॉर्म, सिंपल से एप्लीकेशन फॉर्म में आप इसको हाथ से भी बना सकते हैं। यहाँ पे लिखना है आपने एप्लीकेशन फॉर्मेट, नेम लिखना है, उसके आगे देखिए इस तरह का आपने स्केल से लगा लीजिए आप, या आपके पास कंप्यूटर तो आप इसको बड़े आसानी से भी टाइप कर सकते हैं। ये जो इसका पूरे की पूरी जो एडवर्टीजमेंट का क्लिप है ये आपको हमारे फेसबुक पेज पर आपने अपने फेसबुक पर जाना है, वहीं वहाँ पर सिंपली लिखिए Elite Study और वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो।
नेम लिखना है, फादर नेम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखिए दस जमा दो ही आएगा इस खाने में, ठीक है जी। कैटेगरी मेंशन करनी है, name of the employment exchange, आपको एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का यहाँ पे नाम भी लिखना है, ठीक है जी। परमानेंट एड्रेस लिखना है, देखिए यहाँ पे कॉलम छोटा है, थोड़ा बड़ा बना लीजिएगा इसको। क्रॉसपॉन्डेंस एड्रेस लिखना है, डोमिसाइल लिखना है, टेलीफोन नंबर लिखना है, ईमेल लिखने हैं और जहाँ पे देखिए सिग्नेचर ऑफ द एप्लीकेंट है उसके ऊपर थोड़ा सा स्पेस क्रिएट कीजिएगा, वहाँ पे आपने साइन करने हैं। और फिर देखिए एक रिसेंटली आपने पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ लगाना है, उसको स्टेप पर नहीं करना है, गोंद से ही चिपकाना है। No column should be left blank, incomplete application form will not be entertained. <coughs> कोई भी कॉलम यहाँ से आपने खाली नहीं छोड़ना है, ठीक है जी। जैसे आप कैटेगरी है तो आपने आगे जनरल लिखना है, एससी से है तो एससी लिखना है, सारे कॉलम्स आपने भरने हैं। काफ़ी सिंपल सी <coughs> प्रोसेस है, ठीक है, और अच्छे से फॉर्म भरिएगा। इस फॉर्म के साथ में आपने क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ लगाना है, अपनी बारहवीं का सर्टिफिकेट लाना है, प्रूफ ऑफ एजुकेशनल, और कास्ट यदि आप किसी कास्ट से है तो उसका कास्ट का सर्टिफिकेट अटैच कीजिए। प्रूफ ऑफ डोमिसाइल आपके पास बोनाफाइड ऑफ हिमाचली बना है वो लगाना आपके लिए यहाँ पे जरूरी होगा। रिसेंट पासपोर्ट साइज आपने लगाना है। एम्प्लॉयमेंट <coughs> एक्सचेंज के कार्ड की भी कॉपी आपने यहाँ पे अटैच करनी है। यदि आप ईडब्ल्यूएस से है तो आपको ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट भी लगाना होगा। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपको ज्ञात ये यहाँ पे लिखा गया eligible candidate should be the domicile of the district for which vacancies have been notified, ठीक है, notified and published. Candidates are required to submit self attested copy of proof of domicile of the registration with district employment exchange. तो ये भी आपका क्लियर हो गया यहाँ से, ठीक है जी। तो <coughs> आपने ये एप्लीकेशन किसको करनी है, देखिए यहाँ पे लिखा गया है deputy circle head HRD section circle office Dharamshala, Punjab National Bank Dharamshala, district Kangra. यहाँ पे आपको करना होगा तीस एक दो हज़ार इक्कीस तक आपको ये भेजनी है, ठीक है जी। स्पीड पोस्ट में आप इसको भेज सकते हैं, रजिस्टर्ड पोस्ट ओनली, ये दो तरह से आप एप्लीकेशन फॉर्म भेज सकते हैं। The application received through any other mode will not be acceptable, मतलब आपने कोरियर से नहीं भेजनी है, ठीक है जी। The list of the approved candidates will be displayed on the notice board of PNB circle office Dharamshala, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपने ये पीन का पीएनबी का जो सर्कल ऑफिस है वहीं पे आपको इसका आगे भी मिल जाएगा, उसके नोटिस बोर्ड पे ही ये लगाएंगे, ठीक है जी। तो देखिए ये एक अच्छी खबर थी मंडल कार्यालय धर्मशाला की तरफ से। मानव संसाधन विकास अनुभाग की बात करें तो यहाँ पे आप इसको अप्लाई कीजिएगा और ये आपके पास एक ऑप्शन है देखिए सरकारी सेक्टर में जॉब प्राप्त करने की। अब आपको बता दें कि हमारी टीम के द्वारा नवीनतम करंट अफेयर्स की किताब है जिसमें अक्टूबर, नवंबर व दिसंबर के करंट अफेयर्स संग्रहित किए गए हैं। गिर्रा समाचार पत्र का सारांश है, <clears throat> हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स है, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का सटीक सारांश है। दो हज़ार प्लस प्लस क्वेश्चन में किस किताब में, इस किताब के साथ भी आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं।
कुछ ही दिनों में हिमाचल प्रदेश में पुलिस की भर्ती भी होने जा रही है। तब तक पुलिस की भर्ती नहीं होती तब तक भी आपने अपनी पढ़ाई को जारी रखना है। जैसे पुलिस की भर्ती की एडवर्टीजमेंट आउट होगी, हमारी टीम आपको किताब भी उपलब्ध करवाएगी। तब तक आप हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब को बार बार पढ़िए। ये एक ऐसी किताब है जो हिमाचल प्रदेश में क्लर्क से लेकर एचएस तक के एग्जाम के लिए आपके लिए उपयोगी साबित होगी। तो इस किताब को आप Elite Study co dot in website से ले सकते हो और बड़े आसानी से आप इसे 10 से 12 दिनों में कंप्लीट कर लेंगे और आपका हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान मजबूत हो सकता है। क्लर्क परीक्षा के लिए भी हमारी टीम के द्वारा एक नवीनतम किताब तैयार की गई है। इस किताब में आपको मिलती है दस हज़ार प्लस प्लस का क्वेश्चन बैंक और ये भी आपका विभिन्न तरह के कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपकी हेल्प करेगा। और हिमाचल प्रदेश में बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट होने जा रही है जिसमें सत्रह सौ छप्पन जी I T के पद पब्लिश कर दिए गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से। अब उसका जो रिटन टेस्ट है आपका 21 मार्च 2021 को होना प्रस्तावित है। उसके लिए नवीनतम सिलेबस प्रणाली पर आपको पेपर आएगा, 120 नंबर का कंप्यूटर होगा और 50 नंबर का आपको उसमें सामान्य ज्ञान तथा अदर्स मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> जो हमारी टीम ने नई किताब तैयार की गई है इसे 120 नंबर के कंप्यूटर का जो आपको आएगा उसी आधार पे बनाया गया है। और इस किताब में पिछले 10 वर्षों के ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी संग्रहित किए गए हैं ताकि उन्हें आप बड़े आसानी से समझ सकते हैं किस तरह का परीक्षा का स्तर रहता है। और इस किताब में आपको मिलते हैं computer operators, data entry operators, assistant programmer के पेपर भी, क्योंकि अक्सर देखने को मिलता है कि जो इससे मिलती जुलती परीक्षाएँ होती है उसमें से भी बहुत से प्रश्न रिपीट होते हैं। तो ये एक किताब आपकी 3-4 तरह के एग्जाम्स में आपकी हेल्प करेगी। इस किताब को भी आप Elite Study co dot in website से ऑर्डर कीजिएगा। 3 से 5 दिनों में इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से किताबें आपके पास पहुंचाई जाती है। जल्दी से ट्राई कीजिएगा क्योंकि आपका एग्जाम अभी होने वाला है। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.